हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी को सबसे पहले जैसरी शाम सो गैज मैं लेके आ गई हो आपके लिए महिंदी का वापस एक नया वीडियो तो ये जो वीडियो है रिक्वेस्टेट था काफी दिनों से रिक्वेस्ट जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उनकी रिक्वेस्ट ही के आप वापस से महिंदी का एक वीडियो बनाईए तो काफी दिन से में महिंदी अपने बालों में लगाई नहीं पारी थी ताइम ही नहीं मिल रहा था मुझे तो आज मैंने फाइनली टाइम निकाल करके आज सोचा ये कि अपने बालों में अच्छे से महिंदी लगा लूँ और मैंने रात में ही महंदी को गला दिया था जैसे मैं हर बार गलाती हूँ उसी तरह से और आज महंदी में special एक नई चीज है वैसे तो हमेशा की तरह जैसे कोफी पाउडर डाल करके मैंने महंदी को गलाया था उन्होंने मुझे सज्जेस किया था कि आप लॉंग भी डाला करिये जब भी आम महंदी लगाए तो उससे क्या होता है आपके महंदी का कलर काफी अच्छा आता है तो फिर मैंने सोचा क्यों ना ट्राय कर ही लूँ और आप जिस तरह से जिसके हर बार तो मैं दोनों तरफ बा साइट बाल जो दिख रहे हैं ना मेरे वो सारे कवर हो जाए और फिर मैंने एक साइट तो पूरा लगाई लिया है और मैं आपके लंबे बाल होते हैं और आप खुद से महंदी लगाते हो ना तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है तो यहाँ पर मेरा बर्न जोए बनी न लगा लूँगी वैसे तो मैंने अपने महंदी के बहुत सारे वीडियो डाल रखे हैं और आपने अलुरेड़ी देख भी रखे होंगे और जिनोंने नहीं देखे न वह प्लीज जाकर के चेक आउट कर लिजिए के मेरे महंदी के बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिल जाएंगे और बालो मतलब मेहंदी का कलर और अच्छे कैसे से लाएं ये वीडियो भी मैंने डाल रखा है और आपके बालो में शाइन लाने के लिए भी आप मेहंदी किस तरह से लगा सकते हैं ये भी मैंने आपको बता रखा है तो जिन लोगों ने भी नहीं प्लीज चेक आउट कर लेना मेरे वीडियो जाकर के और अब भी देखिए मेरे एक साइड में अच्छे से महंदी लग गई थी तो फिर मैंने जो दूसरा साइड है उसमें भी मैं लेयर वाइज महंदी लगा रही हूं अच्छे से अपने बालों में और अब गर में आ गई है तो आप महंदी लगाने में वैसे तो कोई इश्यू नहीं रहेगा पर आप लोगों को तो बताईए कि मौसम का कोई भरोसा ही नहीं रहा है हमारे यहां पर तो कभी भी बारिश आना चालो हो जाती है कभी भी मौसम खराब हो जाता है तो जैसे ही ठंडा मौसम होता है वैसे मेहंदी रहता है मेहंदी रिचतीयों मेहंदी Walking को शॉरु गा होना फिर वही होता है ये मौसमक्राब हो जाता है तर इसको दिन में लगा है थे। पर मेरे साथ यह रहता है कि मैं हमेशा नहाने से पहले ही महंदी लगाना प्रिफेर करती हूं फिर यह लगता है कि एक घंटे आपने महंदी लगाई और फिर आप डारेक्ट नहा लो तो सही रहता है उससे आपके बाल भी वोश जाते हैं आप नहा भी लगते हो दिन में आप धाई को दो सही रहता है कि तो यहांपर देखिया में अच्छे लग गये मेरे अच्छा सा बन बना लिया आये पूरी मेन लेंध में उन्हीं को देख देखकर जितनी भी सारी महंदी है मतलब धीरे धीरे उस सब को अच्छे से अपलाए कर लूँगी अपने पूरे बालों में और आगे की साइड के जो कॉर्णर सुते हैं अगल बगल कान के आसपास कभी कभी क्या होता है हम इन पर ध्यान नहीं देते हैं और चूट जाते हैं तो बाद में आप यह जरूर चेक आउट कर लें कि आप जबी भी महंदी लगाए तो आपके कान के आसपास के बाल वगेरा जो जितने भी सब उनको देख कर किये कोई वाइट बाल ना रह जाए यह सब चेक करकर कि आप महंदी को लगा ले तो देखी मेरे अच्छे से पूरी महंदी कवर हो गई है पुरा बर्ण भी अच्छे से कवर हो गया है महंदी से और हाथ देखी कैसे हो गया अब सभी नए वाश करूंगी और मैंने आपको टटा बोल दिया है इसमें वीडियो में पर बस मैं बोल नहीं वाली हूं वैसे तो आपको हो चलि लेना तो मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में आप आप से तब तक के लिए बाई टेक केर बाई